आप कम बोलते हैं क्या? अब तो प्रश्न आन पड़ा, Ganpat को बोलना ही पड़ा। जी थोड़ा कम बोलते हैं, लेकिन कोई मौका ही न दे तो। तो इसका मतलब हम ज्यादा बोलते हैं। हाँ, अजी छोड़िए, हम तो यहां जैसे आपसे बात करने ही आते हैं, नहीं? यह कहते कहते वासंती ने धीरे से अपना मोबाइल नंबर खिसका दिया। आप सुन रहे हैं Kahani Jaani Anjaani पियूष अग्रवाल के साथ। चलिए आज की कहानी का सफर शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, लगता है कुछ नाराज है आप हमसे, तभी तो कुछ लिख ही नहीं रहे हमें। इतनी अच्छी कहानियां सुनकर भला कोई कैसे नाराज हो सकता है? तो बस जहां भी आप हमें सुन रहे हैं वहीं से एक पैगाम छोड़ दीजिए हमारे नाम, जैसा कि वैष्णवी जी ने हमें लिखा है। हमें लिखने के लिए hello at the rate Piyush Agarwal dot com पर ईमेल करें या फिर एप्पल पॉडकास्ट पर अपना रिव्यू छोड़ें। वैष्णवी जी अनकही कहानियों की एक प्रतिभागी भी रह चुकी हैं और वो लिखती हैं, I wholeheartedly appreciate your effort towards the motive of this podcast. Headphones के उस ओर से महान लेखकों के प्रत्येक किरदारों को जीवंत करने की आपकी कला अतुल्य है। अंत में धन्यवाद हमारे हर शुक्रवार को इतना यादगार बनाने के लिए। आपकी कहानियां सुने बिना हमारा शुक्रवार अपूर्ण है। बहुत बहुत धन्यवाद वैष्णवी जी आपका। अब जब बात अनकही कहानियां प्रतियोगिता की चली है तो आज हम शुरू कर रहे हैं हमारी विजेता कहानियों का वाचन, जिसकी शुरुआत हम कर रहे हैं हमारी सेकंड रनर अप कहानी तुरपाई के साथ, जिसे लिखा है लोकेंद्र सिंह कोट जी ने। कहानी के साथ आप सुनेंगे हमारी लोकेंद्र सिंह जी से बातचीत का कुछ अंश भी, जिसमें आप जानेंगे कहानी के पीछे की कहानी व लोकेंद्र जी के लेखनी के बारे में बहुत कुछ। तो बिना विलंब किए शुरू करते हैं आज की कहानी। तुरपाई, डॉक्टर लोकेंद्र सिंह कोट। दिल खुद है उल्टी तरफ, सलाह खाक सीधी देगा। सच में दिल की सुनो तो सुनाई कम देता है, महसूस ज्यादा होता है। महसूस करने में अतिरिक्त संवेदनाएं और करुणाएं साथ हो लेती हैं। ऐसे में दूसरों के लिए तो ठीक रहता है, लेकिन खुद के लिए पीड़ादायक होता है।
कहते हैं, ऊपर वाला कुछ छीन लेता है तो दूसरे हाथ कुछ देता भी है। गणपत दर्जी, हाँ गणपत दिलों का राजा है, मस्त मौला है, पर पैर पोलियोग्रस्त है। उसका दिमाग शायद चलता ही नहीं है, वह दिल की ही सुनता है और उसी से पूछता भी है। इसलिए उसके पास गुणा भाग जोड़ घटाव नहीं है। उसके पास प्रेम का रसायन है। उसे गुस्से में कभी किसी ने नहीं देखा। उसका कहना है कि यह दुनिया सिर्फ़ प्रेम से ही चल सकती है। हुनर हाथ में हो तो जीवन में पीछे मुड़कर देखने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। गणपत के हाथ का हुनर ही है कि इस गाँव के अलावा आसपास के दसियों गाँव से कपड़े सिलवाने महिला पुरुष सभी आते हैं। गणपत के पास पुश्तैनी काम है दर्जी का। पिता से ही सारा हुनर सीखा और कई बार मार भी खाई और परिणाम था कि रत्ती भर भी गलती करने की गुंजाइश नहीं बची। ग्राहकों से कैसे विनम्रता रखनी, उनकी पसंद को ध्यान से सुनना, फिर अपनी राय देना और फिर कपड़ों को आकार देना। उसके पिता हमेशा कहते थे, ग्राहक दस रुपए का काम लाए या दस हज़ार का, काम को बराबर सम्मान देना, क्योंकि आज जो दस रुपए का काम लाया है, वो कल व्यवहार के कारण दस हज़ार का भी हो सकता है। गणपत तो इस गणित में नहीं पड़ता और बस ग्राहकों से बेहद विनम्रता से पेश आता है। गाँव में लोकप्रिय होने के साथ लोगों के गणपत के साथ आत्मीय संबंध थे। कुछ तो दुकान पर सिर्फ़ बतियाने, चाय पीने आते हैं। गणपत का भी बसंत रहा है, ऐसा बसंत कि उसे भुलाए न भूलता है। पिता की सख्ती और घर में माँ के अभाव और सौतेली माँ की उपस्थिति ने लंगड़े गणपत को बेपरवाह रूखा और मनमौजी होने से बचा लिया था। माँ के देहांत के बाद गणपत के पिता ने दूसरा ब्याह कर लिया था और उसका एक सौतेला भाई भी था। गणपत को आगे पढ़ने नहीं दिया गया और सीधे पुश्तैनी काम कपड़ा सिलाई पर लगा दिया। उसके अंदर एक अलग तरह की ज़िम्मेदारी का भाव था, तृप्त अवस्था थी। उसका छोटा भाई लाड़ प्यार पाता, पढ़ने जाता और उसे हाशिए पर ही रखा जाता। पिता भी उसके शांत स्वभाव से नाराज़ रहते और लगभग हमेशा डांटते ही रहते थे। अक्सर अपंग व्यक्ति को आसपास की मानसिक अपंगता का शिकार चाहे अनचाहे होना ही पड़ता है। वैसे ही दोयम दर्जे का घरेलू व्यवहार और ऊपर से लोगों की हे दृष्टि। वैसे दिखने में गणपत किसी हीरो को पीछे छोड़ दे, उसके लंबे पूरे घुंघराले बाल और उसमें छुपा एक चॉकलेटी चेहरा।
उसका गाँव क्या था? कस्बा ही समझो। और एक दर्जी तो काम तो बहुत आता था। पुरुषों के साथ साथ महिलाओं के भी पेटीकोट, ब्लाउज, सलवार सूट, समीजे आदि और गणपत के हाथ से महिलाओं की फिटिंग अच्छी बैठती थी। इसलिए उसके पिता की बजाय गणपत से ही कपड़े सिलवाने का आग्रह ज़्यादा रहता था महिलाओं का। पिता भी कहीं ना कहीं उसके कायल थे, परंतु वे दिखाते नहीं थे, बल्कि उससे वैसा ही व्यवहार करते थे। यही गणपत को कभी कभी अखरता था। वसंत ने दस्तक दी ही थी। टेसू के पुष्प निकलने को आतुर, आम बौराने लगे, खलियान में अनाज आ गया था। दूर कहीं ढोलक और फागुन गाते लोग। फागुन के दिन चार रे, होली खेल मना रे। बिनी करताल पखावज बाजे, अणहद की झंकार रे। बिनी सुर राग छत्तीसू गावे, रोम रोम रंगसार रे। सील संतोख की केसर घोली, प्रेम प्रीत पिचकार रे। उड़त गुलाल लाल भयो अंबर, बरसत रंग अपार रे। घटके सब पट खोल दिए हैं, लोक लाज सब डार रे। होरी खेली पीव घर आए, सोड़ प्यारी प्रिय प्यार रे। मीरा के प्रभु गिरधर नागर चरण केवल बलिहार रे। युवा गणपत उस दिन अकेला ही था दुकान पर। पिता कहीं कपड़ों का नाप लेने गए थे। गाँव के ठाकुर भगवान सिंह के यहाँ से दो महिलाएँ और एक लड़की वासंती अपने कपड़े सिलवाने आई। गणपत बातों का जादूगर और जब महिलाएँ हो तो और भी मुखर ही जाता था। गाँव में अक्सर नाप का सिला कपड़ा महिलाएँ घर से ही लाती है ताकि मर्यादा बनी रहे और किसी पुरुष के स्पर्श से बचा जा सके। वे भी अपने साथ लाई थी नाप के कपड़े। वासंती ने भी अपना नाप आगे कर दिया और मिलने वाला कपड़ा भी। गणपत ने लजाते हुए वासंती को कनखियों से देखा। बिलौरी आँखें, शरीर भरा हुआ, बोलते वक्त गालों में पड़ते डिंपल, चमकते दांत, थोड़ी पर एक तिल, कानों में सुंदर से लटकन, बालों की लटे बलखाती उसके चेहरे पर गिर रही थी। बार बार उसे संभालने का जतन करती वासंती ने गणपत के अंदर एक सिरहन सी पैदा कर दी। वासंती ने भी तिरछी नज़रों से देखा, घुंघराले लंबे बालों वाला छैल छबीला नौजवान अपनी प्राकृतिक मुस्कान दिए बैठा है। उसे बता रहा है कि आप इस सलवार कमीज को इस ढंग से सिलवाएँ तो बेहद खूबसूरत लगेगी।
नीला दुपट्टा इसमें चार चाँद लगा देगा। जो वासंती सोचकर आई थी, उससे अलग ही था यह। उसने भी हाँ कह दी। साथ में आई महिलाओं ने कहा भी, वासंती, देखना कपड़ा बिगाड़ न दे, आदमियों को क्या पता? शायद वे सब पहली बार गणपत की दुकान पर आई थी। इतने में गणपत के पिता आ गए और बोले, आ, खमा गणी हुक्म सा, भोजाई सा, था फ़िक्र मत करो, सही ना लागे तो कपड़ा वापस कर देंगे साहब। वासंती और महिलाएँ इतनी विनम्रता से संतुष्ट हो गई। वहाँ से चली गई, चार दिन बाद आने का वादा लेकर। गणपत ने अंदर तक एक हुक सी महसूस की। कुछ पल एक टक ऐसे ही बैठा रहा और पिता के बोलने ने उसकी तंद्रा तोड़ी। गणपत ने महसूस किया कि उसका मन भीगा हुआ है। हर दूसरे ख्याल में वासंती और उसके बोलने की अदा आ रही थी। एक बारगी वह भूल ही गया कि वह लंगड़ाता है। कोई एक लंगड़े से क्यों नाता जोड़ेगा? काम करते करते और विचारते शाम ढल गई। शाम को अक्सर वह तुरपाई वाले काम करता था, क्योंकि वे सब हाथों से सिलाई करके होते थे और देर रात तक यह सिलसिला चलता रहता था। दुकान पर एक पुराना सा रेडियो रखा था और उसी पर गाने सुनना उसका शौक था। फरमाइशें भेजना और अपना नाम रेडियो पर सुनना उसे अच्छा लगता था। आज की शाम पिछली जितनी शामें गुजरी, उससे अलग थी। न दिन न रात और आसमान इतना सिंदूरी कि दुल्हन का उड़ना लगे। इसी लालिमा में उसने आसमान को निहारा तो कुछ बादल के टुकड़ों में से आधा चंद्रमा भी दिखाई दे रहा था। उस चाँद में यकायक वासंती उसे दिखाई दी। दुल्हन का ओढ़ना उसने सिर को झटका। फिर से चाँद और मन पूरा भीगा हुआ। फिर से तुरपाई में लग गया गणपत। गणपत एक और निराला काम करता था। गाँव की जो महिलाएँ आती थी, जिनमें बहुएँ ज़्यादा होती थी और सभी अपने अपने घर के बड़े बूढ़ों की बुराइयाँ करती और जब बड़े बूढ़े आते हैं तो वे सब युवकों की बुराई करते। जनरेशन गैप से उपजी इस नकारात्मकता से घरों में झगड़े फसाद होते रहते। गणपत जैसा देश वैसा भेस बना लेता और युवाओं को उनके बड़े बूढ़ों के विषय में बताता, उनका महत्व बताता। काम करते करते वह कई बार तो झूठ ही बोल देता कि तुम्हारे पिताजी तुम्हारी प्रशंसा करते हैं। ऐसे वह कई घरों को झगड़ों से बचा लेता है। उसने बहुत कुछ झेला है, इसलिए वह रिश्तों में भी तुरपाई का काम करता है।
लोग भी उसे उसकी सकारात्मकता के लिए उससे बातें करने ही आते हैं। धीरे धीरे वह पारिवारिक विवाद के लिए केंद्र भी बनता गया। विवाद होने पर लोग उस तक पहुँचते और उनका हल भी वह निकाल देता। कोई से कहता, गुस्सा आए तो अगले आधा घंटा मन मारकर चुप रहो या दूर चले जाओ। किसी को कहता, यदि आपको किसी का साथ अच्छा नहीं लगे तो चुप रहो और मन से कह दो, यह ऐसा ही है। ऐसे कई परिवारों में गणपत ने तुरपाई की और किसी बड़ी घटना होने से बचाया। कई बहुओं बेटियों को भी वह सुझाव देता और अधिकांशत पालन करती। कुछ एक मामलों में ही उसकी तुरपाई व्यर्थ जाती थी। उस सिंदूरी शाम ने उसके जीवन को दो हिस्सों में बांट दिया था। एक उस शाम से पहले का जीवन तो दूसरा उस शाम के बाद का जीवन। गणपत ने वासंती के नाप के कपड़ों को हाथ में लिया तो उसकी आँख में यूँ ही आँसू आ गए। वह महसूस करता रहा वासंती को। पिता के आते ही अपना मुँह छुपाया, हौले से आँसू पोछे और काम में लग गया। दिमाग और दिल दो अलग अलग कपड़ों की भांति हो गए थे। दिमाग कह रहा था जो संभव नहीं उस दिशा में आगे क्यों बढ़ना, और दिल कह रहा था कि प्रेम करना कोई गुनाह थोड़ी है। इतने झगड़े शांत करवाने वाला गणपत आज अपने दिल और दिमाग की तुरपाई नहीं कर पा रहा था। न धागा मिल रहा था, न सुई। करे तो कहाँ से करे? वासंती के कपड़े सिलते हुए गणपत को लग रहा था कि वह खुद एक गुड़िया को जन्म दे रहा है। बगैर कारण के ही अंदर खुशी थी, बेहद खुशी, जैसे सारा जहान मिल गया हो। उसने निर्धारित समय से दो दिन पूर्व ही तैयार कर दिए थे कपड़े। सिर्फ़ बाकी थी तुरपाई। वह जानबूझकर नहीं कर रहा था। उसे लग रहा था कि कहीं उसकी गुड़िया उससे दूर न हो जाए। बड़ी मुश्किल से तुरपाई की गणपत ने। उसे बनाने के बाद कई बार देखा और पास ही रखे नाप वाले कपड़े उसने छुपा दिए। इंतज़ार चौथे दिन का था, जो बहुत लंबा लग रहा था। वह दिन भी आया जब कपड़े लेने महिलाएँ और वासंती आ गई। पहली बार शांत स्वभाव वाले गणपत में हड़बड़ी सी थी। उसने सिले हुए और नाप के कपड़े महिलाओं को दे दिए, वासंती को आखिरी में दिए और नाप के कपड़े मांगे गए तो उसने कहा, कहीं इधर उधर हो गए हैं, आप इधर से जब भी निकले तब ले लीजिएगा। पिता वहीं थे, उन्होंने डपटते हुए कहा, क्या इधर उधर रख दिए, ग्राहक को परेशानी नहीं होनी चाहिए, ये इधर दब गए थे, <laughs> लीजिए। पिता ने गणपत के सारे अरमानों पर पानी ही फेर दिया। गणपत अपने भीगे मन को लिए बैठा था। वासंती ने कहा, सिला तो आपने नए अंदाज में है, घर पर पहनकर देखूँगी, सही नहीं होगा तो फिर से लाऊँगी। सुनना किसको था? बस गणपत अपने प्रेम को निहार रहा था, क्योंकि यही आगे उसकी याद बनकर आगे आएँगी। महिलाओं ने रुपए दिए और चल दी अपने घर की ओर। गणपत उन्हें जाते देखता जा रहा था। तभी वासंती पलटी और गणपत से नज़र मिल गई तो लजा गई और आगे बढ़ गई। बगैर प्रश्न के इस प्रश्नोत्तर ने गणपत को तो निहाल ही कर दिया। उसकी धड़कनें बढ़ गई और अंदर एक खुशी का फव्वारा भी फूट पड़ा था। गणपत कभी दिल बन जाता और कभी दिमाग। उसके अंदर विचार श्रृंखला चलती। प्रेम तो प्रेम होता है, उसे अक्सर केवल एक कोण से ही क्यों देखा जाता है, जबकि प्रेम बहुआयामी होता है। यदि कोई स्वयं को प्रेमी कहे तो उसे सिर्फ़ विपरीत लिंग से संबंधित ही माना जाता है। प्रेम तो स्वभाव में होता है। प्रेम कभी स्नेह, कभी वात्सल्य, कभी करुणा, कभी आत्मीयता, कभी अपनापन, कभी सुख के रूप में परिलक्षित होता है। कई बार प्रेम अभिव्यक्त भी नहीं होता है, क्योंकि उसके लिए कोई शब्द ही नहीं होते हैं। गणपत का यह प्रेम शब्दों की सीमाओं में नहीं आता है। शब्दों से परे और भावनाओं से लबरेज प्रेम दार्शनीय होता है, मोहक होता है, मौन होता है। हज़ारों शब्द के स्थान पर यही मौन सब कुछ कह देता है। यदि नजरें हो तो इस अद्भुत मौन की एक झलक में मीरा का बेपरवाह प्रेम उनकी आँखों से ही दिख जाता था। यही प्रेम कबीर शब्दों में ढाल कर दिखाते हैं। तुलसी का प्रेम अविरल नदी की तरह बहता है, जहाँ राम ही राम है, दूसरा और कोई नहीं। प्रेम का पर्यायवाची खुशी भी है, दुख का उसमें स्थान ही नहीं है। दूसरे ही दिन वासंती अपने कपड़े लेकर वापस आ गई। पिता दुकान पर नहीं थे। गणपत कपड़ों में सिलाई लगा रहा था। एकदम वासंती को वहाँ देखकर हक्का बक्का रह गया। हड़बड़ाते हुए बोला जी जी कहिए। कुछ नहीं, आपने यह नई डिज़ाइन कहाँ से डाली? एकदम बेस्ट लग रही है। सोचा आपको बता दूँ, धन्यवाद आपका। वासंती ने कपड़ों को निहारते हुए कहा, इससे पहले कि गणपत बोलता, वासंती बोल पड़ी, आपके हाथ में हुनर है, मेरा यहाँ ननिहाल है और यहाँ स्कूल भी है तो अब मैं यहीं रहकर पढ़ाई करूँगी। इतना कहकर वह जाने लगी।
वाकपटु गणपत बिल्कुल निशब्द, केवल जी कह पाया, बाकी सब मौन। उसे जाते हुए देखते रहा। उसने भी पलटकर दो बार देखा था। गणपत के मन में समुद्र हिल्लोरे ले रहा था और दूर कहीं कोई फाग गा रहा था। रसिया रस लूटो होली में, राम रंग पिचुकारी, भरो सूरती की झोली में, हरि गुण गाओ ताल बजाओ, खेलो संग हम जोली में। मन को रंग लो रंग रंगीले कोई चित चंचल चोली में, होरी के ई धूम मची है सेहरो भक्तन की टोली में। गणपत की तुरपाई प्रतिदिन चलती थी, रिश्तों की भी और कपड़ों की भी। प्रेम के बाद के दिन दविगुणित चांदनी लिए थे। हर पल प्रेम का एहसास होता था। सब कुछ प्रेममय लगता था। वासंती लगातार दूसरे दिन कुछ और कपड़े लेकर खड़ी थी। वही चपलता और बात करने का निराला अंदाज। आप ये घाघरा चोली सिल दीजिए, नाप रखा है। आप कम बोलते हैं क्या? अब तो प्रश्न आन पड़ा। गणपत को बोलना ही पड़ा। जी थोड़ा कम बोलते हैं। लेकिन कोई मौका ही न दे तो। तो इसका मतलब हम ज़्यादा बोलते हैं। हाँ, अजी छोड़िए, हम तो यहाँ जैसे आपसे बात करने ही आते हैं, नहीं? यह कहते कहते वासंती ने धीरे से अपना मोबाइल नंबर खिसका दिया। चोर भरी निगाहों से इधर उधर देखा और वहाँ से चलती बनी। गणपत ने नंबर को जल्दी से ऊपरी जेब में रखा और राहत की सांस ली। गणपत के पास पुराना सा मोबाइल था, जिसका उपयोग कम ही करता था। रात को जब वह वासंती के दिए नंबर लगा रहा था तो माथे पर पसीना और हाथ काँप रहे थे। एक बार तो लगाया और तुरंत काट दिया। दूसरी बार हिम्मत करके लगाया और तुरंत बोला, खम्मा गणी, हम गणपत बोल रहे हैं, आपके दर्जी? उधर से हँसी की आवाज़ आई, आपका नाम बहुत पुराना नहीं लगता, गणपत। और दर्जी नहीं, टेलर कहा कीजिए अपने आप को। जी, कमाल है, यहाँ भी आप जी ही बोल रहे हैं। अब कोई कोई आ रहा है, अभी फ़ोन रखती हूँ, देर से लगाइएगा। जी। गणपत का जी शायद वासंती ने सुना ही न हो। अक्सर मोबाइल पर और कभी कभार दुकान पर दोनों की मुलाकातें होती। गणपत लगभग जी हाँ के अलावा थोड़ा बहुत ही बोलता था, बाकी वासंती यहाँ वहाँ की सब बोलती थी। गणपत ने एक दिन दोपहर में दिल की बात मानकर जब वासंती कपड़े लेने आई तो कह बैठा, वासंती, अम, हम आपसे प्रेम करते हैं और आपसे ब्याह करना चाहते हैं। वासंती के चेहरे पर भी लालिमा छा गई। शर्मा कर कपड़े उठाकर वहाँ से भाग गई।
गणपत का दिमाग चलने लगा। कहीं मैंने गलत तो नहीं किया? उसे अब अफसोस भी हो रहा था कि वासंती का फोन आया। लगभग डरते हुए उसने उठाया, जी। उधर से आवाज आई, हम भी आपसे प्रेम करते हैं, और फोन कट गया। गणपत की आंखों में आंसू थे। प्रेम की पूर्णता भी कई बार आंसू ला देती है। जब कोई तुम्हारा हमदय तोड़ दे। आज पता नहीं क्यों रेडियो पर दुख भरे गाने ही आ रहे थे। गणपत सुनना चाह रहा था प्रेम से भरे गीत। प्रेम को चलते चलते श्रावण आ गया था। श्रावण में मेला लगता था पास के गांव में। वासंती ने गणपत को कहा मेले में आने को, तो प्रेम के खातिर मेले में आने को राजी हो गया। किसी के साथ हो लिया गणपत। पिता ने मुश्किल से हां भरी। दाहिने हाथ को दाहिने घुटने के ऊपर रखकर लंगड़ाकर चलता है गणपत। एक मित्र ने बाइक पर बैठाया और चला गया मेले में। आज दुकान के अलावा पहली बार मिल रहे हैं वासंती और गणपत। वासंती भी सहेलियों के साथ मेले में थी। वासंती ने एक आम के पेड़ के पास और मौत का कुआं के बगल में उसे बुलाया। सहेलियों को इधर उधर कर इंतजार करने लगी। दूर गणपत लंगड़ाते हुए आता दिखाई दिया। पास आया तो वासंती ने पहला प्रश्न पूछा, क्या हो गया पैर में? गणपत ने कहा, आ, कुछ नहीं, बचपन से पोलियोग्रस्त हूं। वासंती आश्चर्य से, अरे मतलब आप लंगड़े हो, आपने बताया नहीं। गणपत को दुकान पर बैठे हुए ही देखा था वासंती ने, और प्रेम में सराबोर गणपत कभी इस ओर ध्यान नहीं दिला पाया। वासंती का जैसे मूड ही खराब हो गया। उसकी आंखों में आंसू थे। वह जितनी जल्द हो वहां से निकल जाना चाहती थी। सहेलियां उसे ढूंढते हुए आ गई। गणपत भीगा मन लिए खड़ा रहा, मौन। क्या हुआ उसे समझ ही नहीं आ रहा था। उसे इतना तो लग गया था कि उसका विकलांग होना प्रेम के आड़े आ रहा था। गणपत ने इसके बाद फोन लगाए, परंतु कोई जवाब नहीं आया। फिर भी गणपत लगाते रहा। दूसरे तीसरे दिन कोई जवाब नहीं। चौथे दिन उसने फोन उठाया। गणपत जी, हम आपसे नाराज हैं। आपने हमसे छुपा रखा था कि आप विकलांग हैं। एक विकलांग व्यक्ति को हम कैसे अपना जीवन साथी बना सकते हैं? आप अच्छे हैं, परंतु इसे कोई नहीं पूछता। हाँ, विकलांग हैं तो सारे लोग पूछते हैं, इसलिए हम इसे यहीं रोक देते हैं। रोते हुए वासंती बोले जा रही थी। गणपत के मुंह से सिर्फ जी निकला। फोन कट गया था। फिर भी गणपत ने उसे कान पर लगाए रखा। आंखों में आंसू थे। उस क्षण की प्रतिक्रिया थी कि उसने सामने लगे भगवान के फोटो की ओर देखा। मन ही मन कहा, मैं ही मिला था आपको।
Ganpat और वासंती का प्रेम तो वैसा ही था, लेकिन उसमें से मिलन गायब हो रहा था। किसी को भनक पड़ गई और ठाकुर साहब तक पहुँची। वासंती पर प्रतिबंध लगा और ठाकुर साहब ने गणपत के पिता को बुलवाकर डपट लगाई और यहाँ तक कह दिया कि गाँव में रहना है तो अपनी औकात में रहो। सौतेली माँ ने भी तूफ़ान सिर पर उठा लिया। वैसे ही बाज़ार में रेडीमेड कपड़ों की बढ़ोतरी हो गई है, सिलाई के कामों में मंदी आई है और ऊपर से यह कांड। गणपत के पिता तो बहुत बिफर गए, खूब सुनाई गणपत को। माँ ने भी जितने उल्टे सीधे शब्द हो सकते थे, वही प्रयोग में लिए। इधर पहले से कमज़ोर मन लिए गणपत मौन ही रहा। गाँव भर में बात फैल गई। कई ने तो कहा, गणपत छुपा रुस्तम निकला, लंगड़ा और अरमान बड़े। ये वही लोग थे जिन्होंने उससे अपने बुरे समय में सहयोग लिया था। कई लोगों ने उसका साथ भी दिया। गणपत ने खुद को इतना अकेला कभी महसूस नहीं किया था। उसका जीवन दूभर हो गया था। रक्षाबंधन का त्योहार आ गया था। आज गणपत तैयार होकर सीधे ठाकुर के घर पहुँचा। उसे देख ठाकुर की त्योरिया चढ़ गई। इससे पहले कि वे कुछ बोलते, गणपत ने कहना शुरू कर दिया खमा गणी हुकुम जैसा आपने सुना वैसा कुछ नहीं है। इस गाँव की सभी माँ बेटी बहन को कभी मैंने गलत दृष्टि से नहीं देखा है। वासंती भी मेरी बहन जैसी ही है। आज रक्षाबंधन पर मैं राखी बंधवाना चाहता हूँ। आपकी अनुमति चाहिए हुकुम। यह कहते हुए गणपत ने राखी आगे कर दी। गणपत ने कब रिश्तों की तुरपाई कर दी पता ही नहीं चला। उस दिन बहुत काम किया गणपत ने, सारी तुरपाई निपटा दी। आज रेडियो बंद ही था। काम निपटाने के बाद रेडियो ऑन किया तो उस पर गाना चल रहा था।
एक प्यार का नगमा है, मौजों की रवानी है। एक प्यार का नगमा है, मौजों की रवानी है। ज़िंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी।
नमस्कार, आप सभी ने अभी जो कहानी सुनी वो थी तुड़पाई, जिसे लिखा था हमारे प्रिय लोकेंद्र जी ने। कैसी लगी आपको ये कहानी? मुझे पूरी आशा है कि आपको कहानी बहुत पसंद आई होगी और कहानी के बारे में और जानने के लिए आप बेसब्री से इंतज़ार कर रहे होंगे। हमारे साथ जुड़े हैं आज लोकेंद्र जी, जिनसे हम करेंगे ढेर सारी बातें और जानेंगे कि कैसे वो करते हैं कहानियों की तुड़पाई।
लोकेंद्र जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस छोटे से मंच, इस छोटे से कार्यक्रम में।
नमस्कार पीयूष जी।
पहले तो मैं आपको बधाई देना चाहूँगा और हमें बहुत खुशी है कि आपकी कहानी अनकही कहानियाँ और कहानी जानी अनजानी मंच का हिस्सा बन पाई।
जी धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
तो सीधे मुद्दे पर आते हैं लोकेंद्र जी कि कैसे आया ये ख्याल कि तुरपाई का ये एक अंदरूना मतलब भी हो सकता है और इस तरीके से कहानी बुनी जा सकती है उसके अराउंड?
मूलतः कहानियाँ जो है वो कहीं ना कहीं आसपास के आती है, वातावरण से ही आती है। मैं एक छोटे से कस्बे से जुड़ा रहा हूँ, तो छोटे कस्बे, ग्रामीण पृष्ठभूमि और ये सारी चीजें जुड़ी रही हैं। और इसमें जो कैरेक्टर है वो कहीं ना कहीं आसपास ही था, उसमें कहीं ना कहीं सच्चाई भी है, थोड़ा बहुत काल्पनिकता उसमें शामिल है। लेकिन वो जो तुरपाई बेसिकली मेरा एक दोस्त ही हुआ करता था जो बहुत अच्छे से ये सब काम करता था, दर्जी का काम करता था।
हम्म हम्म
और वो जब तुरपाई करने बैठता था तो वो बातों की भी तुरपाई कर देता था। मुझे ऐसा लगता था, पता नहीं क्यों मन के अंदर ख्याल आता था कि बातों की ऐसी तुरपाई करता है कि इतनी सुंदर कैसे बात कर लेता है, जबकि प्रोफेशन वाइज वो ऐसा कुछ ना हिंदी का ज्ञाता था ना कुछ था।
हम्म हम्म
तो मुझे वो क्लिक किया था और वो क्लिक करने के बाद ये कहानी स्टोरी जो है वो आपके सामने आ पाई।
ये कहाँ की बात कर रहे हैं आप?
बड़नगर करके एक जगह है छोटी सी, कस्बा है वो बेसिकली, और जिस गांव से जुड़े हुए हैं हम लोग, पास की 20-25 किलोमीटर दूर गांव है, वो वही व्यक्ति हमारे गांव से आकर कस्बे में आ गया था।
हम्म हम्म
तो वो कस्बे में उसकी जो इनोसेंस है वो बनी रही और वही कहानी का मेन पार्ट बनकर उभर पाई।
अच्छा। साथ में ये भी बहुत एक इंटरेस्टिंग एंगल था कि उसे पोलियो था और आपने एक साथ में प्रेम कहानी बुनी उसके आसपास में, इसकी प्रेरणा जो है वो आपको कहाँ से मिली?
मूलतः क्या है कि हमारे यहाँ विकलांगता सिर्फ शारीरिक नहीं है, मानसिक विकलांगता बहुत बड़ी है हमारे पास, और वो हमारे संस्कृति में रची बसी है, पता नहीं क्यों, ऐसा होना नहीं चाहिए पर है।
हम्म हम्म। बहुत खूब।
व्यक्ति के हाथ में तो नहीं है ना शरीर जो बनाया है, पर लेकिन उसका जो आत्मा है, उसकी जो बोलने का है, जो अंदर से वो कैरेक्टर है, वो बहुत इनोसेंट है, वो मुझे आकर्षित करता है। तो इसलिए प्रेम चूंकि बहुत छोटे शब्दों में सिमट गया है आजकल, लेकिन जो पुराने समय में जो प्रेम होता था वो बहुत अबोला रहता था, मतलब मौन प्रेम होता था नॉर्मली, क्योंकि लोग अभिव्यक्त नहीं करते थे।
हम्म।
तो वही कुछ करने की कोशिश है उस कहानी में आई है।
बहुत ही बढ़िया। और आ, मैं सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट सवाल अब पूछना चाहूंगा, और मुझे पता है कि आ, ये सवाल बहुत लोग के मन में भी चल रहा होगा कि कहानी के एंड में उसने अपने रिश्ते की जिस तरीके से तुरपाई की है, आपने यही रास्ता क्यों चुना?
इस कहानी का जो एंड है वो रियल इवेंट है, उसमें मेरा कोई हस्तक्षेप भी नहीं, मेरा कोई योगदान भी नहीं।
हम्म
हाँ, मूलतः उसने ऐसा भी इसलिए किया कि वहां की परिस्थितियां हम नहीं समझ सकते, जो कस्बे और ग्रामीण वातावरण की रहती है, और फिर ठाकुर और ये सब चीजें आप समझ पा, पा रहे होंगे कि जो लेवल रहते हैं उसमें, तो वो पहले ही एक सौतेले माँ के साथ रह रहा था, पिता थे उसके, तो नेचुरली वो उसके साथ बड़ा आगे चल के बहुत दुखदाई हो सकता था।
हम्म हम्म
तो उसने तुरंत, चूंकि वो तुरपाई करते आ रहा था, उन लोगों के कई विवादों को भी सुलझाता था, इसको सही बोल के, इसको ऐसा बनाकर, इसको ऐसा करके, तो उसकी आदतों में शुमार था ये।
हम्म।
प्रेम अपनी जगह है, प्रेम का मतलब पाना ही नहीं है।
हम्म। हम्म।
हाँ, प्रेम किया इसमें कोई गलत नहीं है, हाँ यदि छूट गया तो कोई बात नहीं, लेकिन जो ये प्रेम है वास्तव में प्रेम को इंगित करता है। और एक, एक बहुत सुंदर इवेंट लगी थी। मैं बहुत दिनों से, करीब 4-5 सालों से मेरे दिमाग में कौंध रहा था कि मैं इस पर एक स्टोरी लिखूंगा कहीं ना कहीं, पर प्लॉट नहीं आते थे। फिर प्लॉट आया तो कुछ चीजें गायब हो रही थी, समझ में नहीं आ रहा था कैसे जमाऊं इसको।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
इस बीच में दूसरी कहानियां और बन गई, पर तुरपाई अल्टीमेटली थोड़ा समय लेती गई।
हर कहानी का अपना समय होता है, कुछ मिनटों में बन जाती है, कुछ सालों लग जाते हैं।
जी। बिल्कुल बिल्कुल। तो वो मन में चलती रही कि इसका प्लॉट ये होगा, इसके बाद बदलेगा नहीं वो, इसके बाद ये नहीं बदलेगा, इसके बाद ये नहीं बदलेगा।
हम्म।
पर प्लॉट बनने के बाद फिर उसको उतारा कैनवास पर, तो वो कैनवास पे आने के बाद जो है एज इट इज चली गई वो।
बहुत ही प्यारा। थोड़ा आपके बारे में भी जानते हैं लोकेंद्र जी, आपका लिखने का सिलसिला कब से शुरू हुआ और कैसे शुरू हुआ?
जब आ, मैं नाइन टेन में था शायद, तब से कुछ जुड़ाव था, पढ़ने का शौक था पहले। जब आ, काफी पुस्तकें आती थी पहले, बच्चों के जो आती नंदन पराग वगैरह आती थी, वो काफी पढ़ते थे।
हम्म।
इच्छा हुई कि लिखें, फिर लिखना शुरू किया। तो फिर छोटे-छोटे कुछ लिखना शुरू किए, कुछ कॉलम्स लिखना शुरू किए, तो वो न्यूज़पेपर में एक्सेप्ट होने लगे, तो और ज्यादा उत्साह बढ़ा उससे। हमारा जो बड़नगर है, जहाँ मैं मूलतः रहने वाला हूँ, मेरे जहाँ स्कूल एजुकेशन हुई है, वो कवि प्रदीप की जगह है, जो दादा साहब फाल्के पुरस्कार विनर रहे हैं, जिन्होंने लता जी को भी हिंदी सिखाई है। तो वहाँ की मिट्टी में ही रचा बसा है कुछ ना कुछ। वहाँ हर तीसरा आदमी कवि, पोएट या कहानीकार या कथाकार या कुछ ना कुछ शायर या कुछ भी मिलेगा आपको। बस स्टैंड पे यदि आप किसी से मुलाकात हो जाए बड़नगर के व्यक्ति से, तो वो वैसे ही आपको कुछ ना कुछ सुनाने लग जाएगा।
हम्म। हम्म।
तो ये वहाँ के रची बसी थी, तो वो मुझे भी विरासत में मिली। जैसे जैसे आगे बढ़ते गए, फिर स्टोरी पर आए, फिर अच्छी अच्छी मैगजीन पढ़ने लगे, फिर नॉवेल्स पढ़े कुछ कुछ। तो कहीं पर असहमति रहती थी कि नहीं नहीं ऐसा नहीं होना था, ऐसा होना था, वैसा होना था। हम डिस्कस भी करते थे कई अपने जो संगी साथी थे इसमें, जो बड़े-बड़े लोग भी हमारे यहाँ जो साहित्यकार रहे हैं, कुछ मंची कवि भी रहे हैं, उनके साथ भी डिस्कस करते थे। तो ये सब चीजें लिखते गए लिखते गए और सारी चीजें बढ़ती गई। तो मैंने आर्टिकल से शुरू किया था लिखना पेपरों में, और इसके बाद फिर लघु कथा, फिर छोटी-छोटी कविताएं, और फिर कथा पर मैं आया शायद 2009-10 के आसपास। मुझे शिल्प और इसकी ज्यादा बहुत ज्यादा जानकारी नहीं है कि क्या शिल्प होता है और कैसे उसको सजाया संवारा जाता है। मैंने कहा कि जो सहजता से निकल पाएगा, आत्मा से जो निकलेगा, उसको लिखेंगे बस, और फिर एक्सेप्टेंस देखेंगे, फिर लोगों तक भेजेंगे जो लोग अच्छे कहानीकार हैं उन तक, और फिर उसको परखेंगे कि भाई ये कहानी में कहाँ कुछ ट्विस्ट है, कहाँ कुछ गलत है, कहाँ शिल्प कमजोर रह गया या जो भी है, तो वो बताएंगे, क्योंकि मुझे कोई जानकारी थी नहीं इसकी। तो जो भी लिखते गए, फिर कहानियां कम लिखी हैं, हंसली भवानी मैंने पहली कहानी लिखी अपनी और वो कहानी भी ऐसे इनोसेंस से शुरू हुई थी। एक लड़की जो थी हमेशा हंसती रहती थी, हंस के ही बात करना, कितना भी दुख हो कभी भी उसके चेहरे पे कभी दिखाई नहीं दिया, उसकी शादी होने के बाद भी नहीं दिखाई दिया।
हम्म।
तो वो काफी चर्चित भी हुई और कादम्बिनी वगैरह में उसको पुरस्कार भी मिला था। तो उससे उत्साहवर्धन हुआ कि भाई अपन कहानी लिख सकते हैं। तो इसके बाद फिर आगे बढ़े, एक नॉवेल लिखा था, अभी जस्ट कंप्लीट हुआ और वो कलमकार से आया भी है, कुछ तो कहो गांधारी। गांधारी प्रतीक के रूप में लिया गया और नदी को ट्रीट किया गया, नदी का नाम है गांधारी बेसिकली। बाकी लिखना पढ़ना होता रहा। कविताओं का एक संग्रह आया है, उनके चांद को आसमां नहीं है, और एक युवाओं के लिए लेखक जो युवा किस दौर से गुजरते हैं, क्या होता है, कैसे होता है, ऐसे करके छोटी सी आशा करके एक एक संकलन वो भी आया हुआ है।
धन्यवाद हमें बताने के लिए आपकी पूरी जर्नी और पूरी उम्मीद है कि आगे भी यूं ही चलते जाएगी। हमारे साथ जुड़ने के लिए आज बहुत बहुत धन्यवाद लोकेंद्र जी। नमस्कार।
धन्यवाद, धन्यवाद जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
तो दोस्तों, कैसी लगी आपको आज की कहानी और बातचीत? आपको क्या लगता है, साफ दिल से रिश्तों को जोड़ के रखना और उनकी तुरपाई करते रहना आसान है? हमें जरूर लिखिए hello at the rate Piyush Agarwal dot com पर। एप्पल पॉडकास्ट पर अपना रिव्यू डालना भी ना भूलें। अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो इसे शेयर करें ताकि हमारे लेखकों को और प्रेरणा मिल सके। अगले शुक्रवार सुने अनकही कहानियों की फर्स्ट रनर अप कहानी डर, जिसे लिखा है पूनम अहमद जी ने। इसी नोट पर मैं आपसे विदा लेता हूं। अगर हमारा ये प्रयास आपके दिल को लुभा रहा हो तो आप हमें अपना योगदान कर सपोर्ट भी कर सकते हैं। और जानकारी के लिए पियूष अग्रवाल डॉट कॉम पर सपोर्ट द शो लिंक पर क्लिक करें। आप जिस भी ऐप पर या यूट्यूब पर यह पॉडकास्ट सुन रहे हैं, हमें सब्सक्राइब या फॉलो करना ना भूलें। हर शुक्रवार आप तक नई कहानियां लाने का श्रेय मैं अपनी टीम को देना चाहूंगा। आज के एपिसोड की प्रोड्यूसर हैं देवांशी बत्रा। आप सुन रहे थे कहानी जानी अनजानी पियूष अग्रवाल के साथ, जो कि IndiPodcaster की एक पेशकश है। तो हम आपसे मिलते रहेंगे हर शुक्रवार। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए और मुस्कुराते रहिए।